ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। एक, अगर आपको चक्कर आने की समस्या है तो आप नींबू के साथ चीनी और काली मिर्च का सेवन करें, इससे चक्कर आना बंद हो जाएगा। दो, अजवाइन का सेवन करने से पेट साफ रहता है और खून जमा नहीं होता है। तीन, सेब के सिरके का सेवन करने से शरीर की सूजन ठीक हो जाती है। चार, बैंगन का ज़्यादा सेवन करने से मुंह में छाले की समस्या हो सकती है। पाँच, दूध में चीनी मिलाकर पीने से शरीर हष्ट-पुष्ट हो जाता है। छः, प्याज को पीसकर दो चम्मच रस निकालकर बालों में लगा लें, बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। सात, आंवला रोज़ खाना चाहिए, चाहे मुरब्बा हो, कच्चे आंवले हो या फिर आंवला किसी भी तरह खा सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आठ, ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें खाने से गले में इन्फेक्शन हो सकता है। नौ, अगर आप परेशान हैं और शरीर थका थका महसूस हो रहा है तो अदरक वाली चाय पिएं, आराम मिलेगा। दस, रोटी बनाने के बाद तवे को सामने नहीं रखना चाहिए, तवे को हमेशा कहीं साइड में रखना चाहिए। ग्यारह, सर्दियों के मौसम में दही खाने से अच्छा है कि गर्म दूध पीना चाहिए। बारह, रात को तांबे के बर्तन में पानी भरकर रख दें और सुबह उसे पिएं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तेरह, दिन भर में आठ घंटे ज़रूर सोना चाहिए, इससे आंखों को आराम मिलता है। चौदह, जब भी आप बैठे हो या खड़े हुए शरीर को एकदम सीधा रखना चाहिए। पंद्रह, दलिए का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद और हेल्दी होता है। सोलह, दो हफ्ते में एक बार उपवास ज़रूर करना चाहिए, इससे पेट ठीक रहता है। सतारह, सुबह की धूप में ज़रूर बैठना चाहिए, इससे शरीर को विटामिन डी मिलता है। अठारह, घर का काम खुद ही करना चाहिए, इससे शरीर की अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। उन्नीस, सुबह के नाश्ते में चने और हरी मूंग भिगोकर उसे अंकुरित करके खाना चाहिए, इससे शरीर को ताकत मिलती है। बीस, सर्दी जुकाम होने पर सरसों के तेल को गर्म करके छाती की मालिश करें और नाक के छेद में तेल लगाएं, इससे सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी आराम मिलता है। इक्कीस, सोने से पहले गुड़ का एक टुकड़ा पानी के साथ खाने से पथरी टूटकर यूरिन के द्वारा बाहर आ जाती है और गुड़ से आपके सीने में होने वाली जलन में भी आराम मिलता है। बाईस, जामुन की गुठली को बारीक पीसकर दही के साथ सेवन करने से पेट की सारी परेशानियां ठीक हो जाती हैं। तेईस, नीम की दातुन करने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता है। चौबीस, पपीते के पत्तों का रस पीने से डेंगू जैसी बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है। पच्चीस, सर्दियों में बच्चों को मूली और गाजर को कद्दूकस करके पराठे बनाकर ज़रूर खिलाएं, फ़ायदेमंद होते हैं। छब्बीस, सुबह उठकर अमरूद की मुलायम पत्तियों का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सत्ताईस, रात के खाने के बाद थोड़ी सी देर ज़रूर टहलना चाहिए, इससे खाना पचने में आसानी हो जाती है।
अट्ठाईस, जो लोग अधिक तेज चलते हैं उन लोगों का शरीर कभी ढीला नहीं पड़ता है। उनतीस, पानी पीने के बाद झुकना नहीं चाहिए, इससे पानी सांस की नली में जा सकता है। तीस, मुंह में पानी भरकर नहाने से कभी जुकाम नहीं होता है। इकतीस, दांतों का असली रंग हल्का पीला ही होता है, इसलिए ज़्यादा सफ़ेद करने की कोशिश में अपने दांतों को ख़राब ना करें। बत्तीस, सेंधा नमक, देसी गाय का घी और सरसों का तेल ही प्रयोग करें। रिफाइंड तेल से जितना हो सके दूर रहें। तैंतीस, नमक के साथ दूध और सभी प्रकार की खटाई एक साथ प्रयोग ना करें, दूध अकेले ही पिएं। चौंतीस, दही गर्म करके ना खाएं, हानि पहुंचती है, कड़ी बनाकर खा सकते हैं। पैंतीस, दांतों में छेद होकर काले हो जाएं और दर्द करने लगे तो दो कली लहसुन को लेकर दर्द वाले दांत में दबाकर रखें, दर्द दूर हो जाएगा। छत्तीस, सफ़ेद प्याज का रस बालों में लगाने से बालों का गिरना बंद हो जाता है। सैंतीस, सुबह का नाश्ता नहीं करने से इंसान का शरीर फूलने लगता है। अठतीस, पानी पीने के बाद भीगे हुए दो बादाम जरूर खाएं, दिन भर एनर्जी मिलती है। उनतालीस, हो सके तो दोपहर के खाने के बाद थोड़ा सा आराम कर लिया करें, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। चालीस, चाय के समय चाय या कॉफ़ी पीने से अच्छा है जूस पिएं, और अगर जूस नहीं पी सकते तो चाय के साथ कुछ ना कुछ ज़रूर खाएं, बिस्किट या फिर कुछ नाश्ता। इकतालीस, रात को सोते टाइम होठों पर वैसलीन लगाने से वह मुलायम हो जाते हैं। बयालीस, अगर आपके होठ काले पड़ गए हैं तो अनार के बीज और मक्खन का पेस्ट बना लें, उसे लगा लें, आपके होठ चमकदार हो जाएंगे। तरतालीस, अगर आपकी लंबाई नहीं बढ़ रही है तो विटामिन डी का सेवन करें। चौवालीस, अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो सूर्यतप्त आसमानी तेल से बालों की मालिश करें, बाल सफ़ेद होना बंद हो जाएंगे। पैंतालीस, अगर आपको बवासीर है तो प्याज को धीमी आग पर सेक कर लुगदी बनाकर बांधने से बवासीर ठीक हो जाता है। छियालीस, एक कटोरी में दही लें, उसमें गुड़हल के फूल, गुड़हल की पत्तियां, मेथी, नींबू के पत्ते, आधा नींबू का रस डालकर उसका पेस्ट बना लें और उसे बालों में लगा लें। सैंतालीस, नारियल तेल में नींबू का रस डालकर बालों में लगाने से बहुत से फ़ायदे मिलते हैं। अड़तालीस, बालों में डैंड्रफ हो रहा है तो दही और सरसों का तेल मिक्स करके बालों में लगा लें, कुछ देर बाद पानी से धो लें। उनचास, जो महिलाएं रोटी बनाते समय पहली रोटी मोड़ कर रखती हैं उनके घर में हमेशा बरकत बनी रहती है।
आशा करती हूँ दोस्तों आपको आज के अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। आपसे मेरी प्रार्थना है मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को Like Share ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।